Dear students, 11th class NCERT की बुक में 5th chapter है complex numbers, जिसके बारे में आज हम इंट्रोडक्शन करेंगे कि complex numbers क्या होते हैं। complex numbers के बारे में बात करने से पहले हम उन numbers के बारे में डिस्कस करेंगे, एक छोटा सा रिकैप लेंगे जो numbers आज तक आपने 10th class तक की स्टडी में देखे हैं, पढ़े हैं और उन पर काम किया है। बात करते हैं हम real numbers की। देखिए, आज तक आपने जितने भी numbers देखे हैं या उन पर काम किया है वो सभी के सभी real numbers होते हैं। इसके बारे में हम 10th class में, 9th class में बहुत डिटेल से पढ़ चुके हैं। real numbers जो हैं वो रेशनल और इरेशनल दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं उनको हम। रेशनल numbers जो हैं वो फिर इंटीजर्स में जाते हैं। जो इंटीजर्स हैं वो नेगेटिव और पॉजिटिव इंटीजर्स की कैटेगरी में डिवाइड कर दिए जाते हैं। मतलब ये हुआ कि real numbers के बारे में तो हमें सब कुछ पता है, हम उन पर काम भी करते आए हैं। अब हम बात करते हैं कि क्या कुछ ऐसे numbers भी हैं जो real नहीं होते। तो इस चीज को समझने के लिए मैं एक छोटा सा उदाहरण यहां पर आपके सामने रख रहा हूं। मान लीजिए एक इक्वेशन हम सॉल्व करते हैं x² minus 4 equal to 0 या x² minus 5 equal to 0। In equations को सॉल्व करना आप 10th class में सीख चुके हैं। क्या तरीका होता है, इसको हम फैक्टराइज कर लेते हैं x minus 2 into x plus 2 equal to 0 और यहां से x की वैल्यू 2 या -2 आ जाएगी। या फिर इसका एक और तरीका हो सकता है कि x² equal to 4, आप यहां से x square निकालेंगे वो 4 हो जाएगा, तो x क्या होगा, 4 का स्क्वायर रूट, और 4 का स्क्वायर रूट आपको पता है कि 2 होता है, साथ में -2 भी होता है, तो हम x को प्लस और -2 लिख सकते हैं। इसी प्रकार से जब आप इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो x² equal to 5 and x will be equal to under root 5, positive और नेगेटिव दोनों साइन इसके हो सकते हैं। लेकिन इसके विपरीत अगर हम एक और इक्वेशन यहां पर लेके चलें x² plus 4 equal to 0, अगर आप इसको इसी तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं तो देखिए क्या होगा, x² equal to -4 और x क्या होगा, -4 का स्क्वायर रूट विद पॉजिटिव और नेगेटिव साइन, राइट। अब आप देखिए कि -4 का स्क्वायर रूट क्या होगा। आप कोशिश कीजिए -4 का स्क्वायर रूट ढूंढने की, निकाल पाएंगे -4 का स्क्वायर रूट। क्यों नहीं निकाल पाएंगे? क्योंकि -4 किसी भी नंबर का स्क्वायर नहीं हो सकता। जितने numbers आज तक आपने पढ़े हैं, देखे हैं, उनमें से किसी भी नंबर का स्क्वायर -4 नहीं हो सकता। 4 जो है वो 2 का स्क्वायर था और -2 का स्क्वायर था, इसलिए 4 का स्क्वायर रूट 2 और -2 हो गया। 5 किसका स्क्वायर था? √5 या -√5 का स्क्वायर, इसलिए 5 का स्क्वायर रूट √5 हो गया, पॉजिटिव और नेगेटिव। लेकिन -4 किसी का स्क्वायर नहीं है, इसलिए इसका कोई स्क्वायर रूट भी नहीं है। तो इस प्रकार के जो numbers हैं इनको हम डिफाइन नहीं कर सकते, इनको परिभाषित नहीं किया जा सकता। इन numbers के लिए हम एक और टर्म यूज करते हैं जिसे कहेंगे हम imaginary numbers. imaginary numbers ऐसे numbers जो real में एग्जिस्ट नहीं करते, real में वो numbers होते ही नहीं है, हम केवल उनकी इमेजिनेशन कर सकते हैं, सिर्फ एक कल्पना कर सकते हैं, काल्पनिक संख्याएं हिंदी में अगर हम बात करें तो imaginary numbers का एक नया कंसेप्ट आया है और इसी कंसेप्ट से हम complex numbers के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, imaginary numbers को समझने के लिए मैंने एक और इक्वेशन यहां पर ली है, x² + 1 = 0। इस इक्वेशन को जब हम सॉल्व करेंगे तो देखिए x² = -1 और x की वैल्यू -1 का स्क्वायर रूट करने पर आएगी। अब फिर वही बात कि -1 का स्क्वायर रूट आप नहीं निकाल पाएंगे, जितना मर्जी कोशिश कर लीजिए। जितने numbers आज तक आपने पढ़े हैं उन numbers में से किसी का स्क्वायर -1 नहीं है, इसलिए -1 का स्क्वायर रूट आप नहीं निकाल सकते। तो हम एक कल्पना कर लेते हैं, एक इमेजिनेशन कर लेते हैं कि ये जो -1 का स्क्वायर रूट है इसको एक नया सिंबल दे देते हैं कुछ इस प्रकार से। ये सिंबल इंग्लिश अल्फाबेट के लेटर आई जैसा है, लेकिन हम इसको आई नहीं कहेंगे। ये लेटर एक्चुअली ग्रीक अल्फाबेट से निकल कर आया है जिसे हम iota बोलते हैं, IOTA, iota. Hindi में इसको प्रोनाउंस करेंगे तो iota, राइट। तो -1 का स्क्वायर रूट जो है उसको हम iota से रिप्रेजेंट कर देंगे और ये हमारा बिल्कुल बेसिक imaginary नंबर है और इसी के बेसिस पे हम बाकी सभी imaginary numbers को डिफाइन कर सकते हैं। अभी जैसे पिछले एग्जाम्पल में हमने x² + 4 = 0 लिया था और इससे x की वैल्यू -4 का स्क्वायर रूट आ गया था। प्लस और माइनस साइन आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। तो ये -4 का स्क्वायर रूट कैसे निकलेगा आप देखिए, इसको हम -1 × 4 लिख लेते हैं, राइट। प्लस और माइनस साइन मैं यहां लगा देता हूं क्योंकि स्क्वायर रूट किसी भी नंबर का पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। तो यहां देखिए प्लस माइनस Under root 4 into under root -1। हम इनको अलग अलग भी लिख सकते हैं क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि अंडर रूट ए भी है, तो इसको आप under root a into under root b भी लिख सकते हैं। तो इसी रूल का प्रयोग करते हुए मैंने यहां पर इसको under root 4 into under root -1 लिख दिया। तो ये क्या बनेगा, देखिए प्लस माइनस रूट 4, 4 का स्क्वायर रूट हमें पता है 2 है और -1 का स्क्वायर रूट जो है उसको हमने iota नाम दिया है। तो ये इस इक्वेशन का सॉल्यूशन कह लीजिए या x की वैल्यू कह लीजिए, प्लस और माइनस 2 iota. तो इस प्रकार से हम उन इक्वेशंस को भी सॉल्व कर पाएंगे जिनके real रूट्स नहीं होते। हम इसी चैप्टर में लास्ट एक्सरसाइज में पढ़ेंगे कि ऐसी इक्वेशंस जिनके real रूट्स नहीं होते उनके रूट्स imaginary होते हैं और उनको हम किस प्रकार से फाइंड आउट करते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल यहां पर हम में इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं कि iota क्या है। Iota is the square root of -1, जिसकी हेल्प से हम किसी भी नेगेटिव नंबर के एक तो स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं और real numbers को डिफाइन कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, complex numbers के बारे में बात करते हैं। देखिए अभी तक जो हमने डिस्कस किया real numbers का हमने रिकैप किया और imaginary numbers के बारे में इंट्रोडक्शन किया हमने कि imaginary numbers क्या होते हैं और बेसिक imaginary नंबर iota के बारे में बात की कि -1 का स्क्वायर रूट जो है हम उसको iota से रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो अब हम बात कर रहे हैं complex numbers की। complex नंबर एक्चुअली क्या है कि real और imaginary numbers का एक कॉम्बिनेशन है। किस प्रकार का कॉम्बिनेशन? कि numbers of type a plus iota b are complex numbers. A plus iota b type के जो numbers होते हैं उन numbers को हम complex numbers कहते हैं, where a and b are real. बशर्ते कि ये जो a और b यहां पर हमने लिखा है ये real numbers हों। जैसे मैंने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं यहां पर 2 प्लस 3 iota, यहां देखिए a 2 है और b 3 है। जो मैंने यहां a और b use किए हैं वो 2 और 3 है। इसी प्रकार नेक्स्ट नंबर में 7 माइनस 4 iota जैसे मैंने लिया है तो ये 7 a हो गया, b minus 4 हो गया और b के साथ iota मल्टीप्लाई हो रहा है। इसी प्रकार से माइनस अंडर रूट 3 प्लस iota, ये भी एक complex नंबर का एग्जाम्पल है, राइट। तो इस प्रकार के जितने भी numbers हैं उन सभी numbers को हम complex numbers बोलेंगे। नेक्स्ट टॉपिक हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे real part and imaginary part of a complex number. Z equal to a plus iota b एक complex नंबर है। देखिए किसी भी complex नंबर को हम स्मॉल z से या किसी क्वेश्चन में दो या दो से ज्यादा complex numbers हों तो हम उनको Z2, Z3 etcetera इस प्रकार से कहते हैं। डिनोट करने का तरीका है Z, Z1, Z2 इस प्रकार से। तो मान लेते हैं कि Z एक complex नंबर है जो a plus iota b है। complex नंबर के दो पार्ट्स होते हैं, एक real पार्ट होता है और एक imaginary पार्ट। real पार्ट को मैंने लिखा है RE से और imaginary पार्ट को मैंने IM से लिखा है। कुछ लोग इसको IMG भी लिखते हैं, imaginary. तो real पार्ट ऑफ Z जो है वो A होगा, imaginary पार्ट ऑफ Z जो है वो B होगा। A और B कौन से? जो ये यहां आए हुए हैं। A जो बगैर iota वाला पार्ट है वो, और B जो है वो iota का कोफिशिएंट हो गया जो imaginary पार्ट कहलाएगा। तो real और imaginary पार्ट को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं और ये real और imaginary पार्ट्स हैं। बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है। अब आगे बढ़ते हैं, हम आगे बात करते हैं कि दो complex numbers इक्वल कब होंगे, equality of two complex numbers। कि Z1 और Z2 दो complex numbers हैं। Z1 जो है वो a plus iota b है और Z2 है c plus iota d। तो ये दोनों complex numbers इक्वल कब होंगे? जब इनके real पार्ट्स आपस में इक्वल होंगे और imaginary पार्ट आपस में इक्वल होंगे। कहने का मतलब इसका real पार्ट a और इसका real पार्ट c equal हो, a equal to c, और इसका imaginary पार्ट इसके imaginary पार्ट के इक्वल हो, मींस b और d equal हो। अगर ऐसा हो तो वो दोनों numbers इक्वल होंगे। तो हम इस चीज को कुछ इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं, equal to Z2 means A equal to C and B equal to D। Z1 और Z2 बराबर हैं तो A और C equal होंगे, B और D equal होंगे। इसी प्रकार से अगर दो numbers आपको दिए हुए हैं इस प्रकार से, उनमें A और C equal है, B और D equal है, A equal to C और B equal to D है, तो Z1 और Z2 equal होंगे। मींस Z1 Z2 equal है तो AC और BD equal होंगे, A और C and B और D equal है तो Z1 और Z2 equal होंगे। ये चीज ट्रू है तो ये चीज ट्रू होगी और ये ट्रू है तो ये चीज भी ट्रू होगी। एक एग्जांपल लेते हैं हम। देखिए बुक में एग्जांपल नंबर 1 दिया हुआ है जिसमें आपको दो complex numbers इक्वल दिए हुए हैं। कहते हैं कि if 4x plus iota into 3x minus y is equal to 3 plus iota into minus 6, where x and y are real numbers, then find the values of x and y। X और y की वैल्यूज निकालनी है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए इस साइड एक complex नंबर नजर आ रहा है आपको क्योंकि इसमें iota आया हुआ है देखिए, और यहां भी एक complex नंबर दिखाई दे रहा है।
तो अभी मैंने आपको बताया कि दो complex numbers इक्वल हैं तो उनके real पार्ट्स आपस में इक्वल होंगे और imaginary पार्ट्स भी आपस में इक्वल होंगे। तो उसी बात को यूज करते हुए यहां पर देखिए हम क्या करेंगे, real पार्ट देखिए इस नंबर का और इस नंबर का, इसका real पार्ट जो iota के बिना वाला पार्ट है वो 4x और इसका real पार्ट जो है वो 3 है, तो 4x equal to 3 हो गया, which is very easy to solve. क्या होगा, x की वैल्यू 3/4 आ जाएगी। 6th class का क्वेश्चन है, आप सॉल्व कर सकते हैं। इसी प्रकार जब आप imaginary पार्ट को इक्वेट करेंगे, बराबर रखेंगे या इनको कंपेयर करेंगे तो क्या होगा, iota का कोफिशिएंट देखना है आपने सिर्फ, यहां पर 3x minus y है और उस साइड iota का कोफिशिएंट -6 है। आप इन दोनों को इक्वल रखिए और y की वैल्यू निकाल लीजिए। अब आप कहेंगे क्या करेंगे, पहले तो देखिए x की वैल्यू आप पहले निकाल चुके हैं, ये 3/4 यहां रख दीजिए, 3 into 3/4 minus y equal to -6। इसको फिर आप आगे सॉल्व कीजिए, माइनस वाई यहां रह जाएगा, उधर -6 पड़ा है और ये 3 3 9/4 उधर माइनस हो जाएगा। आप इस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे तो y की वैल्यू जो है वो 33/4 आ जाएगी। आप सॉल्व करके देख लीजिएगा। तो ये x और ये y, x और y की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी थी। इस प्रकार के बहुत ही इजी क्वेश्चंस आपको यहाँ देखने को मिलेंगे।